सब्सक्राइब करिए Shree Homoeo यूट्यूब चैनल और बेल आइकॉन दबाकर सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाइए।
नमस्कार दोस्तों, शुभ के इस नए में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं dr anand. दोस्तों आज मैं बात करूंगा प्रोस्टेट यानी कि bph के बारे में, यानी कि benign prostate hypertrophy के बारे में। ये इस ऑर्गन के बारे में हम सब बात करेंगे मेल यानी कि पुरुषों के लिए, क्योंकि पुरुषों के अंदर ये बीपी आपका प्रोस्टेट पाया जाता है और पुरुषों में ही bph होने की संभावनाएं रहती हैं एक एज के बाद। तो आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे कि bph क्या होता है, किस तरीके से लोग इससे सफ़र करते हैं और आखिर ऐसी कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसको यूज़ करके आप इस bph यानी कि benign prostate hypertrophy से आप इजीली बच सकते हैं या इसको ठीक कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ अगर आप अपने लिए अपनी फैमिली में किसी के लिए भी किसी भी तरह का ट्रीटमेंट चाहते हैं, इलाज कराना चाहते हैं हमारी क्लिनिक से हमसे बात करके, तो हमारे क्लिनिक के number nine three zero five zero two four two nine one पे कॉन्टेक्ट करके अपने लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट और अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं bph यानी कि benign prostate hypertrophy के बारे में। इसके ऊपर हमने ऑलरेडी काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हुई हैं, आप एक बार आई बटन पर चेक करिएगा या वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ पर एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा ताकि आपको और सारी जानकारी मिल सके। और इस वीडियो में बात करेंगे कि benign prostate hypertrophy को कौन सी मेडिसिन से आप ठीक कर सकते हैं, single combination single patent medicine से। सबसे पहले एक शॉर्ट इन्फो दे दूं कि bph होता क्या है। देखिए मेल के अंदर एक ऑर्गन होता है प्रोस्टेट, जिससे कि यूरिन कंट्रोल की जाती है। मैं आपको थोड़ा रफली बता दे रहा हूँ आइडिया के लिए। तो मेल के अंदर एक ऑर्गन होता है जिसको प्रोस्टेट बोलते हैं, जो कि यूरिन को कंट्रोल करने का काम करता है। यूरिन कब छोड़ना है, कब निकलना है, जस्ट लाइक अ एक वॉल्व होता है या वॉशर होता है उस टाइप से। और ये मेल में जब भी मेल 45 से 55 के बीच में होता है तो ये जो ऑर्गन है इसमें इसका साइज, इसमें स्वेलिंग होता है, इसमें इन्फ्लामेशन होने लगता है और इसकी वजह से लोगों में आपने देखा होगा 45 से 55 की एज के बीच में स्टार्ट हो जाता है, यूरिन कंट्रोल नहीं कर पाते। यूरिन कब हो जाती है उनको पता नहीं लगता, या यूरिन करने जाते हैं और करते करते जाते जाते रास्ते में हो जाती है। तो ये जो प्रॉब्लम होती है वो स्टार्ट हो जाती है, इसको बोलते हैं हम benign prostate hypertrophy. या आपको जो प्रोस्टेट है उसकी साइज़ बढ़ गई है, जो वॉशर आपको बता रहा हूँ लेमन लैंग्वेज में, वो टाइट हो गया है, इस वजह से वो कंट्रोल नहीं कर पा रहा है यूरिन को। अब अक्सर क्या होता है, जो मेल होते हैं वो थोड़ा ईगोइस्टिक होते हैं और वो इस प्रॉब्लम को बताते नहीं हैं, किसी से शेयर नहीं करते, बट अंदर ही अंदर उनको प्रॉब्लम होती जाती है, बढ़ती जाती है और एक समय ऐसा आता है कि लोग ऑपरेशन की तरफ चले जाते हैं। बट ये इसका पूर्णतः इलाज नहीं है, क्योंकि आप जब ऑपरेशन भी करा लेते हो तो छः सात महीने बाद आपको bph की प्रॉब्लम फिर से स्टार्ट हो जाती है और आपको फिर से हर साल दो साल में आपको किसी न किसी तरीके से आपका ऑपरेशन कराना पड़ता है, आपको फिर उसमें पेन होता है, सफ़र करते हैं और उसके बावजूद आपको प्रॉपर रिजल्ट नहीं मिल पाता जो आपको मिलना चाहिए, जो आप चाहते हैं। तो इन सभी प्रॉब्लम यानी कि bph की प्रॉब्लम, यूरिन की प्रॉब्लम जो भी हो रही है, इन सभी प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए आप होम्योपैथिक का यूज़ कर सकते हैं। होम्योपैथिक में बहुत ही अच्छी मेडिसिन आती है। यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है prostonett drops जो कि आती है Burnett Homeopathy की तरफ से। और यहाँ पर साफ साफ देख सकते हैं इसमें आपका प्रोस्टेट का चिन्ह बना हुआ है, तो ये प्रोस्टेट के लिए है, तो आप मेल के लिए आप इस मेल इसको जरूर देखें। फॉर prostate enlargement यानी कि प्रोस्टेट जब बढ़ जाता है, साइज बढ़ जाती है, benign prostate hypertrophy BPH short form में बोलते हैं, जब हो जाता है तो आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। बात करें सबसे पहले इसमें कौन कौन सी मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है जिसको आप लेंगे, तो सबसे पहली मेडिसिन पड़ी है इसमें चिमाफिला, स्पेशली प्रोस्टेट के लिए। प्रोस्टेट में स्वेलिंग हो गई है, इन्फ्लामेशन हो गया है, साइज बढ़ गया है, वहाँ पर ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा वर्क करती है। थ्री एक्स यानी कि लोअर पोटेशियम पड़ा है तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। नेक्स्ट मेडिसिन है क्लेमाइटिस। आपका प्रोस्टेट की वजह से यूरिन में प्रॉब्लम आ रही है, यूरिन कंट्रोल नहीं हो पा रही है, यूरिन जल्दी से निकल जा रहा है, आप चाहते तो हैं कंट्रोल करना पर आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, तो क्लेमाइटिस वहाँ पर काफ़ी अच्छे रिजल्ट देता है। नेक्स्ट मेडिसिन है कोनियम, स्पेशली मेल, क्योंकि एक ग्लैंड है तो एक ग्लैंडुलर मेडिसिन है कोनियम, और स्पेशली मेल के जितने भी ग्लैंड्स होते हैं, चाहे वो टेस्टीज हो चाहे वो प्रोस्टेट हो, उस पर काफ़ी अच्छा वर्क करता है, तो कोनियम भी इसमें पड़ा हुआ है। अगेन एट एक्स में एक लोअर पोटेशियम पड़ा है, तो इसके भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। नेक्स्ट मेडिसिन है पेरियावा ब्रावा। प्रोस्टेट की वजह से यूरिन में प्रॉब्लम आ रही है, यूरिन करने में दिक्कत हो रही है, यूरिन को कंट्रोल करने में दिक्कत हो रही है, तो पेरियावा बरावा काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और खासतौर से उनके लिए पेरियावा बहुत अच्छी है जिनको यूरिन करने आते हैं, यूरिन हो जाता है बट प्रॉपर हो ही नहीं पाती, थोड़ी सी बच जाती है, और जब वो वापस आते हैं उनको फिर से यूरिन लग जाती है और वो फिर से जाना पड़ता है उनको, और तब तक वो यूरिन लीक कर जाता है, यूरिन निकल जाता है, पेशाब निकल जाता है, तो वहाँ पर ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा वर्क करता है। नेक्स्ट मेडिसिन है पल्साटिला। प्रोस्टेट में इन्फ्लामेशन हो चुका है, इन्फेक्शन हो चुका है माइक्रो ऑर्गेनिज्म का, आपका bph की वजह से, साथ ही साथ आपको पेन होता है, यूरिन करने में दिक्कत होती है, स्वेलिंग है, तो वहाँ पर पल्साटिला काफ़ी अच्छा वर्क करेगी। थ्री एक्स में पड़ी हुई है तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है सबल सेलुलाटा। जो आपका प्रोस्टेट है उसकी साइज टाइट हो गई है, बढ़ करके रुक गया है और काफ़ी कड़ा हो गया है, जिसकी वजह से उसकी साइज वापस नॉर्मल नहीं हो पा रही है, प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, आपको यूरिन कंट्रोल करने में दिक्कत हो रही है, तो वहाँ पर ये मेडिसिन काफ़ी अच्छे रिजल्ट देती है। नेक्स्ट मेडिसिन है आपका थूजा ऑक्सीडेंटैलिस, जो कि अगेन एक थ्री एक्स में मेडिसिन पड़ी, एक लोअर पोटेंसी में पड़ी हुई है। इस मेडिसिन का काम होता है कि जो आपका प्रोस्टेट ग्लैंड है इसकी हार्डनेस और इसकी थिकनेस को कम करना। आप जब भी यूएसजी कराएंगे तो यानी कि अल्ट्रासाउंड कराएंगे तो आपको पता लगेगा कि आपका जो प्रोस्टेट है उसकी साइज़ बढ़ गई है, उसकी थिकनेस बढ़ गई है, उसका टाइटपन यानी कि उसका जो आपका नेचर है, उसकी कंसिस्टेंसी है वो थोड़ा टाइट हो गई है, थोड़ा कड़ा हो गया है, तो वहाँ पर ये मेडिसिन यानी कि थूजा काफ़ी अच्छा वर्क करता है। एक आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ क्योंकि जो कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी लाजवाब है और काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं प्रोस्टेट के पेशेंट्स को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है प्रोस्टोनेट ड्रॉप जो कि मेल के लिए आती है, प्रोस्टेट के लिए आती है और थर्टी एम एल की पैकिंग में आपको ये मेडिसिन मिल जाती है। इस तरीके से यूज़ करना है इस मेडिसिन को ताकि आपकी प्रोस्टेट की जो प्रॉब्लम है वो इजीली ठीक हो सके, आराम मिल सके आपको। तो आपको इस मेडिसिन की 10 से 20 बूंद, ठीक है, आप कम प्रॉब्लम है तो आप 10 से 15 बूंद ले लीजिए, ज़्यादा है तो 15 से 20 बूंद ले लीजिए, आधे कप पानी में मिक्स करिए, दिन में 3 बार यूज़ करिए, आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। क्योंकि थ्री एक्स पोटेंसी में मेडिसिन ऑलमोस्ट सभी मेडिसिन लोअर पोटेंसी में three X, eight X, six X में पड़ी है, तो इससे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं प्रोस्टेट की प्रॉब्लम में। अगर आपको प्रोस्टेट की दिक्कत है तो ये आपको आराम दे देगा। साथ ही साथ अगर आपको यूरिन करने में दिक्कत हो रही है, यानी कि यूरिन कंट्रोल करने में दिक्कत हो रही है, तो भी आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। और इस वीडियो के बारे में जानकारी आप खुद शेयर करिए, क्योंकि अगर आप 50 के आसपास के एज के हैं तो आपको ये वीडियो समझ में आ रही होगी। अगर नहीं आ रही है तो आप ये वीडियो अपने परिचित को भेजिए, अपने ऐसे कलीग्स को भेजिए, अपने ऐसे रिलेटिव को भेजिए जिनकी एज 50 के अराउंड है, क्योंकि उस पेशेंट को, उस पर्सन को इस मेडिसिन के बारे में जानकारी लेना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आज नहीं तो कल उनको ये प्रोस्टेट की प्रॉब्लम आने वाली है। और अगर उनको प्रोस्टेट से पहले ये दवा के बारे में जानकारी मिल जाएगी तो वो आसानी से अपनी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, उनको ज़्यादा सफ़र, ज़्यादा तकलीफ नहीं झेलना पड़ेगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, जैसे मैंने बोला सभी के साथ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस मेडिसिन के बारे में जानकारी पा सकें। अच्छा, एक मेडिसिन क्वेश्चन आता है, सर मेडिसिन कहाँ से बाई करें? मेडिसिन को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप जाकर इस मेडिसिन को बाई कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। आपको ईजिली मेडिसिन होम डिलीवरी कर दी जाएगी। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और साथ ही साथ अगर आपको bph की प्रॉब्लम हो चुकी है या आपने bph का ऑपरेशन वगैरह कराया है तो उसके बारे में एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ताकि दूसरे लोग भी इस कमेंट को पढ़कर जागरूक हो सकें। और अगर आपका जो कमेंट है वो थोड़ा इन्फॉर्मेटिव लगा तो हम उसके ऊपर प्रॉपर एक वीडियो बनाएंगे ताकि लोगों को जानकारी मिल सके कि bph में कौन कौन से सिम्टम्स आते हैं, क्या क्या कठिनाइयाँ होती हैं, ताकि लोगों को और भी जानकारी मिल सके। तो मैं dr anand मिलता हूँ आपसे इसी तरीके की अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।